हेलो दोस्तों आप सभी को मेरे चनेल चिली तटका में स्वागते हैं आज हम बनाएंगे बोटर नान इसे हम घर पर आसानी से बना सकते हैं अब शुरू करते हैं इसके लिए मैंने एक छोटी चमाच रिफेंड ओयल निया है और दो बड़ी चमाच दही लिया है एक छोटी चमाच शुगर लिया है हाप कप दूद इन शबी को अच्छे से मिला लेंगे शुगर मेल्ट होने तक मिला लेंगे अब दूसरी पाउल में डालेंगे दो कप मेदा और एक कप अटा हाप छोटी चमाच बेकिंग पाउडर एक चोथा ही छोटी चमाच बेकिंग सोड़ा और स्वाद की सब से नमक अब इसको चान कर मिलाएंगे जो दूद और दही का मिक्स्चर बनाए थे इसमें डाल लेंगे और थोड़ा थोड़ा दूद डालके इसका डो बना लेंगे एक कप दूद लिया था अधा कप पहले डाला था अब अधा कप लगा अब हमारा डो बन गया इसको पंदरा मिनुट के लिए रेष्ट करने देते हैं कभर करके अब पंदरा मिनिट हो गया है इसका छोटा छोटा पेड़ा बना लेते हैं अब जितना बुड़ा नान बनाना चाहते हो उसी जाब से पेड़ा बनाए अब इसको कभर करके रखेंगे नहीं तो सुख जाएगा एक एक करके लाके बेले के अब इसको बेल लेंगे मैंने ओभल शेप पे बेला है आप चाहे तो गोल शेप में भी बेल सकते हैं अब इसके उपर थड़ा सा काला जीरा और धन्या पता डालके तीरे से बेल लेंगे अब नान को शेखने के लिए एक मोटी तावा लेंगे नान श्टिक तावा नहीं लेंगे और तावा गरम होने के बाल जीस सैड तावा के उपर रहेगा उसके उपर थोड़ा सा पानी लगा लेंगे पानी लगाने से तावा के उपर चिपक के रहेगा और उपर को थोड़ा सा दबा लेंगे आप देखिए उपर बबल जैसे आ रहा है नीचे शिख गया है अब तावा को पलट के घुमागे शिखेंगे अब हमारा दोने साइड शिख गया है देखिए नीचे का साइड भी शिख गया है अच्छे से अब एक-एक करके इसे ही शिख लेंगे इसके उपर थोड़ा सा बटर लगा के सार्प करेंगे आपको जिसके साथ खाना पसंद है खा सकते है मेरा नान तो बहुत ही शॉप्ट बना है आप इसे असान इसे घर पर बना सकते है जब मन हो तो बना सकते है आज के लिए इतना ही अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सस्क्राइब करना ना भुलिए धन्याबाद